Hello students, welcome to upciss। Tally series का लेक्चर नंबर 24 है और आज हम इस वीडियो में bank reconciliation statement यानी कि BRS के बारे में जानेंगे कि ये क्या होता है, ठीक है। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, विनीत मेहरा ने हमें यहाँ पर कमेंट करके बताया था कि सर bank reconciliation statement के बारे में बता दीजिए, ठीक है। वैसे तो हम BRS को यानी bank reconciliation statement को हम बाद में पढ़ने वाले थे, लेकिन इसे हम अभी देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्योंकि अभी तक आप टैली में एंट्री करना, जनरल एंट्री के बारे में, trial balance, profit and loss account, balance sheet, इन सब चीज़ों के बारे में आप जान चुके हैं, तो BRS को आप अच्छे से समझ पाएंगे, कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए क्योंकि इंपॉर्टेंट वीडियो है और काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, ठीक है। क्योंकि हम BRS को पहले तो हम थ्योरी बेस पे देखेंगे, यानी कॉपी पर इसको कैसे बनाया जाता है, कॉपी पर इसको कैसे क्रिएट किया जाता है, और फिर उसके बाद हम टैली सॉफ्टवेयर में भी इसको हम प्रैक्टिकली भी देखेंगे, ठीक है। तो थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों तरीके से देखेंगे, तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो bank reconciliation statement, ठीक है, ये होता क्या है, इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि इसे हमें बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, इसे हमें बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ठीक है। तो जैसे देखिए आपको पता होगा trial balance, profit and loss account और balance sheet, cash book, bank book, ये सब क्या होते हैं, रिपोर्ट्स होती हैं और इन्हें बनाना आपको आता है। Trial balance, profit and loss account, balance sheet, ये सब आपको बनाना आता है, ठीक है। उसी तरह से BRS भी एक प्रकार की रिपोर्ट होती है, लेकिन trial balance, profit and loss account, balance sheet हर महीने कंपलसरी होता है बनाना, लेकिन BRS ये कंपलसरी नहीं है, ये ज़रूरत पड़ने पर बनाया जाता है, ठीक है। अब ज़रूरत हमें कब पड़ती है इसको बनाने की, ये देखते हैं। तो ज़रूरत हमें तब पड़ती है, देखिए कभी-कभी क्या होता है कि अ, हमारा बैलेंस, ठीक है, हमारा बैलेंस मीन्स देखिए जब हम बैंक में पैसा जमा करते हैं, हम बैंक में जब भी पैसा जमा करते हैं या बैंक से जब भी पैसा हम निकालते हैं, एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि हमारा जो बैंक अकाउंट है वो एसबीआई बैंक में है, किसमें, एसबीआई बैंक में है, ठीक है। तो जब हमने पैसा जमा किया, हमने क्या किया, पाँच हज़ार रुपये डेबिट कर दिए, मतलब डेबिट में कर दिया एसबीआई बैंक को, एसबीआई बैंक पाँच हज़ार रुपये, ठीक है, इस तरह से, और क्रेडिट में कर दिया कैश। तो कैश से फिलहाल हमें मतलब नहीं है क्योंकि हम बैंक के बारे में जान पढ़ रहे हैं, ठीक है। जो bank reconciliation statement होती है ये पूरी तरीके से बैंक पर बेस्ड होती है, इसमें सारा जो कैलकुलेशन होता है वो बैंक से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पर बैंक क्या हुआ है, डेबिट, यानी कि हमने बैंक में पाँच हज़ार रुपये जमा किया। तो हम जब बैंक में पैसा जमा करते हैं तो करते क्या है एक्चुअली, सबसे पहले तो हम अपनी कंपनी में टैली पर एंट्री कर देते हैं, ठीक है। मतलब जब भी हम बैंक में पैसा जमा करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टैली में एंट्री कर देंगे कि हमने बैंक में पाँच हज़ार रुपये जमा किए, ठीक है, कर देंगे कि नहीं, बिल्कुल करते हैं। जब भी हम पैसा जमा करते हैं तो हम एंट्री कर देते हैं कि हमने पाँच हज़ार रुपये बैंक में जमा किए, डेबिट बैंक क्रेडिट कैश। अब यही चीज़ बैंक क्या करती है, देखिए अब बैंक भी तो ट्रांजेक्शन करती है, मतलब जब आप बैंक जाएंगे पैसा जमा करेंगे तो बैंक क्या करेगी, जब आप बैंक में पैसा जमा करेंगे तो बैंक वहां पर क्रेडिट करेगी आपके अकाउंट को, ठीक है, आपके अकाउंट में पाँच हज़ार रुपये क्रेडिट कर देगी, समझ गए। देखिए यहाँ पर जब हमने पैसा जमा किया था तो डेबिट में गया था, समझ गए ना, बैंक क्या हुई थी, डेबिट हुई थी। अब यहाँ पर बैंक क्या होगी, मतलब जब बैंक में आप पैसा जमा करेंगे तो वो पाँच हज़ार रुपये बैंक क्या करेगी, क्रेडिट करेगी, ठीक है। देखिए होता क्या है, इतना तो आपको पता होगा कि अगर कोई चीज़ यानी कोई अकाउंट हमारे लिए डेबिट होता है तो सामने वाले के लिए क्या होता है, क्रेडिट होता है, ठीक है। कैसे, अगर मान लेते हैं कि हमारे पास से कैश जा रहा है, हमारे पास से कैश जा रहा है, यानी कि हम, हमने क्या कर दिया, क्रेडिट कैश कर दिया, हमने क्या किया, क्रेडिट को मतलब क्रेडिट में कैश कर दिया। तो अगर हमारे लिए कैश क्रेडिट है तो सामने वाले के लिए क्या होगा, सामने वाले के लिए कैश जो होगा वो डेबिट होगा। क्यों होगा, आपको पता होगा, हमारे पास से कैश जा रहा है इसलिए क्रेडिट हुआ, लेकिन सामने वाले को कैश मिल रहा है इसलिए वो डेबिट हो जाएगा। तो इतना तो आपको पता है कि जो चीज़ हमारे लिए होती है सामने वाले के लिए क्या होता है, उसका अपोजिट होता है। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है। देखिए जब भी हम बैंक में पैसा जमा करते हैं, समझ गए, हम जब बैंक में पैसा जमा करते हैं तो होता क्या है कि हम बैंक को अपने यहाँ डेबिट कर देते हैं, मतलब हम डेबिट कर देते हैं कि पाँच हज़ार रुपये हमने जमा किए, लेकिन बैंक क्या करता है, क्रेडिट करता है उसी चीज़ को और यहाँ पर वो प्लस कर देता है। एक बार हमने पाँच हज़ार रुपये पचास हज़ार रुपये मान लेते जमा किए तो हमने क्या किया, अपने यहाँ डेबिट कर दिया और बैंक ने क्या किया, पचास हज़ार रुपये अपने यहाँ क्रेडिट कर दिया आपके अकाउंट में, ठीक है। फिर दूसरी बार हमने क्या किया, दूसरी बार हमने फिर से दस हज़ार रुपये जमा किए, फिर से हमने दस हज़ार रुपये जमा किए, तो बैंक ने क्या किया, फिर से क्रेडिट कर दिया दस हज़ार रुपये, इस तरह से। तो इस तरह से एंट्री चलती है। अगर हम बैंक से कभी पैसा निकालते हैं तो हम क्या करते हैं, क्रेडिट कर देते हैं, ठीक है। जैसे पाँच हज़ार रुपये निकाले तो हम क्या कर देते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। लेकिन बैंक यहाँ पर क्या करता है, बैंक डेबिट कर देता है, समझ गए। बैंक क्या करता है, डेबिट करता है। आई थिंक ये समझ में आ रहा होगा कि हमारे लिए जो चीज़ डेबिट होती है सामने वाले के लिए वो चीज़ क्रेडिट होती है, क्योंकि हमारे लिए तो असेट्स है। हमारे लिए क्या है ये, हमने अगर पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किए हैं तो ये हमारी क्या है, संपत्ति है, यानी कि असेट्स है, ठीक है। लेकिन बैंक के लिए क्या है, बैंक के लिए तो लायबिलिटी बन गई ना। हमने अगर पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा कर दिए तो हमारी तो वो संपत्ति है, लेकिन बैंक के लिए क्या हो गई, वो वो बैंक के लिए लायबिलिटी हो गई, ठीक है। और फिर जब हमने बैंक से पैसा निकाल लिया तो उसकी वो लायबिलिटी उतनी खत्म हो जाती है, इसलिए वो डेबिट कर देता है। पाँच हज़ार रुपये की लायबिलिटी उसकी खत्म हो गई तो उसने डेबिट कर दिया। तो इस तरह से यहाँ पर ट्रांजेक्शन्स होते हैं, ठीक है। अब bank reconciliation statement पर वापस आते हैं। इस कॉन्सेप्ट को तो हम समझ चुके हैं कि हमारे लिए जो चीज़ डेबिट होती है सामने वाले के लिए वो चीज़ क्रेडिट होती है, ठीक है। तो होता क्या है, कभी-कभी क्या होता है कि हमारी रिपोर्ट और बैंक की जो रिपोर्ट होती है दोनों में डिफरेंस आ जाता है। दोनों में क्या होता है, डिफरेंस आ जाता है। कैसे आ जाता है, देखिए हम कह रहे हैं हमारे अकॉर्डिंग बैंक में पचास हज़ार रुपये होने चाहिए, ठीक है। हमारे हिसाब से बैंक में कितना होना चाहिए, पचास हज़ार। लेकिन जब हमने पासबुक प्रिंट कराई, हमने क्या किया, पासबुक को प्रिंट कराया। पासबुक के बारे में आपको पता होगा, बैंक अकाउंट में पासबुक को हमने क्या किया, प्रिंट किया, तो उसमें जो बैलेंस दिखा रहा है वो दिखा रहा है चालीस हज़ार रुपये। वो क्या दिखा रहा है, चालीस हज़ार रुपये दिखा रहा है। तो अब ये दस हज़ार का डिफरेंस क्यों आया? देखिए हम क्या कर रहे थे, अगर हम बैंक में पैसा जमा करते थे तो हम एंट्री कर देते थे, कर कि नहीं कर देते थे, अपने यहाँ कर देते थे ना। और जब हम बैंक में पैसा जमा करते हैं तो हम अपने यहाँ भी एंट्री करते हैं, और जब बैंक में पैसा वो एक्सेप्ट करती है तो वो बैंक भी अपने यहाँ एंट्री कर देती है। तो अगर हमने दस हज़ार रुपये जमा किए तो बैंक भी दस हज़ार रुपये वो जमा कर लेती है, मतलब हमने यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र कर दिया। तो एंट्री दोनों जगह हो रही कि नहीं हो रही? यहाँ भी एंट्री हो रही है और यहाँ भी एंट्री हो रही है। तो लास्ट में जो फाइनल बैलेंस बचना चाहिए वो दोनों का सेम होना चाहिए, लेकिन फिर डिफरेंस क्यों आ रहा है? ठीक है, हम कह रहे हैं कि हमारे हिसाब से पचास हज़ार रुपये होने चाहिए, बैंक कह रही है कि आपके अकाउंट में चालीस हज़ार रुपये ही हैं, क्योंकि हमने पासबुक प्रिंट करवाया तो हमें पता चला कि चालीस हज़ार रुपये ही हैं। तो अब ये डिफरेंस क्यों आया? ठीक है, तो डिफरेंस क्यों आया इसको भी हम देखेंगे। और ये जो डिफरेंस आया है, समझ गए ना, ये जो डिफरेंस दस हज़ार रुपये का आया है तो इसे कैसे सही करेंगे या इस, इसका हम पता कैसे लगाएंगे कि ये डिफरेंस जो आया है वो आया कहाँ से है, समझ गए, वो डिफरेंस कहाँ से आया। अब जाहिर सी बात है किसी ना किसी से गलती हुई होगी, हो सकता है कि हमने एक कोई एंट्री एक्स्ट्रा चढ़ा दी हो या बैंक ने कोई एंट्री ना की हो या किसी से भी कोई भी मिस्टेक हो सकती है। तो इसके कई सारे रीजन्स हो सकते हैं, तो उन वो रीजन्स क्या होते हैं और उसके बाद में इसको हम सही कैसे करेंगे, यानी कि हम इसमें जो मिस्टेक हुई है, डिफरेंस हुआ है, उसे कैसे पकड़ेंगे, कैसे सही करेंगे। तो वही चीज़ जो मतलब वो स्टेटमेंट जब हम तैयार करते हैं, सही करने की प्रोसेस को ही कहते हैं bank reconciliation statement, BRS, समझ गए। मतलब जो बैलेंस डिफरेंस आ रहा है, यानी कि यहाँ पर जो डिफरेंस आ रहा है दोनों के, इसको बोलते हैं, देखिए कैश बुक, इसको क्या बोलते हैं, कैश बुक। कैश बुक मतलब हमारी तरफ से अकॉर्डिंग टू मी, और इसको बोलते हैं पीबी यानी कि पासबुक अकॉर्डिंग टू बैंक, समझ गए। सीबी यानी कि अकॉर्डिंग टू मी और पीबी यानी कि अकॉर्डिंग टू बैंक। बैंक के हिसाब से चालीस हज़ार रुपये हैं और हमारे हिसाब से पचास हज़ार रुपये होने चाहिए। तो ये जो डिफरेंस क्रिएट हुआ है, ये डिफरेंस क्यों क्रिएट हुआ है, इसका पता लगाने के लिए हमें एंट्री चेक करनी होगी, बैंक को एंट्री चेक करनी होगी, और ये जो प्रोसेस होती है चेक करने के लिए, तो स्टेटमेंट एक तैयार की जाती है, उसी स्टेटमेंट को बोलते हैं Bank Reconciliation Statement, समझ गए होंगे I think. अब इसकी डेफिनेशन थोड़ा सा देख लेते हैं। The account which is prepare to match the difference between the balance of cash book and passbook, ठीक है। जब कैश बुक और पासबुक के बैलेंस में जब डिफरेंस होता है, ठीक है, तो उसी को जब मैच हम करवाते हैं तो उस मैच करवाने की जो प्रोसेस होती है उसी को बोलते हैं Bank Reconciliation Statement, ठीक है, is called bank reconciliation statement, ठीक है। अब bank reconciliation statement is an account design to match the difference between the balance of cash book and passbook, ठीक है। कैश बुक यानी कि अकॉर्डिंग टू मी और पासबुक यानी अकॉर्डिंग टू बैंक, ठीक है, दोनों को हम क्या करते हैं, मैच करवाते हैं, और ये जो रिपोर्ट डिजाइन की जाती है यानी तैयार की जाती है उसी को बोला जाता है Bank Reconciliation Statement. यहाँ पर इसकी डेफिनेशन जो है वो नीचे हिंदी में भी दी गई है, आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये किन कारणों से यहाँ पर डिफरेंस क्रिएट होता है, इसको समझते हैं, यानी ऐसे क्या कारण हैं जिससे BRS यानी Bank Reconciliation Statement की हमें जरूरत पड़ती है। तो इसके देखिए पहला कारण यहाँ पर बता रहा है एरर कमिटेड बाय फर्म, ठीक है, मतलब यहाँ पर error committed by firm, firm यानी कि कंपनी, फर्म यानी कि कोई भी कंपनी यानी कि हम, ठीक है, मी। तो अब हो सकता है कि कंपनी से गलती हो गई हो और उसने Tally में अपने यानी अकाउंट में उसने एंट्री गलत चढ़ा दी हो या गलत कर दी हो, ये भी हो सकता है। या फिर हो सकता है कि एरर कमिटेड बाय बैंक यानी बैंक से भी हो सकता है गलती हो गई हो, समझ गए। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि बैंक से या फिर कंपनी से ही गलती हुई हो, ऐसा भी हो सकता है कि, कि गलती बैंक की भी ना हो और गलती कंपनी की भी ना हो। तो जब दोनों की गलती नहीं है तो फिर गलत कैसे हुआ? तो इसके रीजन यहाँ पर कुछ और दिए गए हैं, जैसे cheque deposit but not credited, समझ गए ना, मतलब क्या किया, cheque deposit but not credited का मतलब ये हुआ कि हमने जो है बैंक को चेक दे दिया। इसको ध्यान से समझना, हमने क्या किया, बैंक को चेक दे दिया, लेकिन बैंक ने क्या किया है, उस चेक को अभी तक क्लियर नहीं किया। क्लियर नहीं किया यानी कि हमने पचास हज़ार रुपये का जो चेक था वो बैंक को दे दिया। तो अगर हम पचास हज़ार रुपये का चेक बैंक को देंगे तो हम क्या करेंगे, हम अपने यहाँ तो एंट्री कर देंगे ना, डेबिट कर देंगे एसबीआई बैंक को, समझ रहे हो ना। हम अपने यहाँ क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू मी अपने यहाँ क्या करेंगे, एसबीआई बैंक में पचास हज़ार रुपये डेबिट कर देंगे और क्रेडिट में कर देंगे कैश, अगर हमने पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किए हैं तो, या फिर हमने चेक जमा करवाया है तो, ठीक है। मान लेते हैं क्रेडिट में यहाँ पर अरविंद को कर देते हैं, क्रेडिट में हम क्या कर देते हैं, अरविंद को। अरविंद ने चेक जमा करवाया, चेक दिया हमें, तो चेक दिया है तो डेबिट में बैंक हो जाएगी, किसने दिया है, अरविंद ने दिया है तो क्रेडिट हो जाएंगे। तो हमने हमें क्या मिला, चेक मिला, तो हमने अपने यहाँ फटाफट एंट्री कर दी और उस चेक को हमने क्या किया, बैंक भेज दिया। तो हमने अपने यहाँ एंट्री तो कर दी ना पचास हज़ार की, लेकिन अभी तक बैंक में क्या एंट्री वो हुई है कि नहीं हुई, अभी तक नहीं हुई है। चेक को क्लियर होने में लगभग दो से तीन दिन का टाइम लगता है। तो अगर हम पहले ही, यानी हमने जैसे ही चेक यहाँ पर हमने भेजवाया बैंक के पास और तुरंत हमने अपनी रिपोर्ट चेक की, तो वहाँ पर बैलेंस में डिफरेंस आ सकता है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ तो पचास हज़ार रुपये की एंट्री हो चुकी है, हमारे यहाँ पर यानी हमारे टैली में क्या हुआ, पचास हज़ार रुपये की एंट्री हमने कर दी है कि पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किया, यानी चेक भिजवाया, लेकिन अभी तक बैंक ने वो चेक क्लियर नहीं किया है, इसलिए वो पचास हज़ार रुपये अकाउंट में अभी आपके क्रेडिट नहीं हुई है, अभी आपके अकाउंट में वो पैसा जो है वो क्रेडिट नहीं हुआ है। तो इसलिए यहाँ पर देखिए इस कारण से भी जो डिफरेंस है वो क्रिएट हो सकता है, ठीक है। हम कहेंगे कि हमारे अकाउंट में पचास हज़ार हैं, बैंक कहेगा नहीं आपके अकाउंट में तो जीरो है, कुछ नहीं है। तो इस तरह से यहाँ पर हम ये भी मतलब एक एरर हो सकती है। फिर उसके बाद cheque issue but not cleared, मतलब चेक इशू का मतलब ये हो गया कि हमने क्या किया, चेक इशू किया, हमने एक चेक इशू किया है, लेकिन वो अभी तक बैंक ने क्लियर नहीं किया। बैंक ने क्लियर नहीं किया, इसके कई रीजन हो सकते हैं। मान लेते हैं हमने क्या कर दिया, यहाँ पर डेबिट को कर दिया अरविंद को, डेबिट कर दिया अरविंद और क्रेडिट कर दिया यहाँ पर हमने एसबीआई बैंक को। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने अरविंद को चेक दिया है, कितने का दिया, मान लेते हैं दो हज़ार रुपये का दिया, ठीक है, दो हज़ार रुपये का चेक दिया है, डेबिट अरविंद हो गया, क्रेडिट बैंक हो गया। तो अब यहाँ पर हमने चेक तो अरविंद को दे दिया, तो हमने अपने यहाँ एंट्री कर दी, क्रेडिट में बैंक को कर दिया, ठीक है। अब हमारे अकाउंट में ऑलरेडी मान लेते हैं पचास हज़ार रुपये थे, तो हमारे हिसाब से बैंक में कितना होना चाहिए, अड़तालीस हज़ार, समझ रहे हो ना। हमारे हिसाब से बैंक में कितना होना चाहिए, अड़तालीस हज़ार, क्योंकि पचास हज़ार ऑलरेडी ऑलरेडी था, दो हज़ार रुपये का हमने चेक दिया तो अड़तालीस हज़ार रुपये बचने चाहिए। और हमारा जो ट्रायल बैलेंस है टैली का वो अड़तालीस हज़ार रुपये दिखाएगा कि आपके अकाउंट में अड़तालीस हज़ार रुपये हैं। लेकिन अभी अरविंद ने क्या किया है, अरविंद वो चेक लेकर के बैंक पहुंचा ही नहीं, अरविंद जो है वो चेक लेकर बैंक अभी पहुंचा ही नहीं।
तो जब चेक लेके बैंक के पास पहुंचेगा नहीं तो बैंक में आपके अभी भी पचास हज़ार रुपये ही दिखाएगा, समझ रहे हो ना, क्योंकि वो चेक अभी बैंक तक पहुंचा ही नहीं, वो वहाँ पर प्रेजेंट ही नहीं है, चेक अभी क्लियर ही नहीं हुआ। तो हमारे हिसाब से बैंक में अड़तालीस हज़ार होने चाहिए, बैंक कह रहा है आपके अकाउंट में पचास हज़ार रुपये हैं। तो यहाँ पर भी देखिए डिफरेंस क्रिएट हो गया। तो क्या इसमें आप गलत हैं? नहीं, आप तो सही हैं क्योंकि आपने चेक दिया, आपने अपने यहाँ पर एंट्री कर दी। तो क्या इसमें बैंक गलत है? नहीं, इसमें ना ना तो बैंक गलत है और ना ही यहाँ पर हम गलत हैं, ठीक है। यहाँ पर ये टाइमिंग के डिफरेंस है, ठीक है। टाइमिंग का मतलब ये है कि अरविंद अभी चेक लेकर वहाँ तक पहुँचा ही नहीं, ठीक है। तो ये सब रीजन होते हैं। उसके बाद है direct debit made by bank, ठीक है। अगर बैंक द्वारा डायरेक्ट पैसा डेबिट कर दिया जाता है, अब बैंक द्वारा डायरेक्ट पैसा डेबिट कैसे किया जाता है ये देख लीजिए। तो आपको पता होगा बैंक जो है वो हर महीने आपके अकाउंट से कुछ ना कुछ, जैसे बीस रुपये या तीस रुपये ये बैंक चार्ज ले लेती है, आपको पता होगा, आपके अकाउंट से भी कटता होगा, ठीक है। ये एटीएम चार्ज यानी कुछ कुछ फैसिलिटी बैंक प्रोवाइड करती है, उसके बदले क्या करती है बैंक आपके अकाउंट से हर महीने बीस रुपये तीस रुपये ये काट लेती है, समझ गए। तो ये जो हर महीने बैंक पैसा काट लेती है तो क्या वो हमें पता चलता है? नहीं। हमने क्या किया, पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किए थे, मान लेते हैं हमने क्या किया, पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किए, तो हमारे हिसाब से बैंक में कितना होना चाहिए, पचास हज़ार। लेकिन बैंक ने क्या किया, उसमें से तीस रुपये जो है वो बैंक चार्ज काट लिया। तो अब आपके अकाउंट में कितना होगा, अब आपके अकाउंट में कितना पैसा होगा, उनचास हज़ार सात सौ सॉरी नौ सौ, ठीक है, नौ सौ सत्तर रुपये। तो अब आपके अकाउंट में इतना बैलेंस है। तो बैंक कह रही है कि आपके अकाउंट में उनचास हज़ार नौ सौ सत्तर है, और हम कह रहे हैं कि हमारे अकाउंट में पचास हज़ार है। तो ये डिफरेंस देखिए क्रिएट हो गया। कैसे? क्योंकि बैंक ने जो चार्ज काटा है वो हमें तो अभी पता ही नहीं चला ना। तो अब हमें पता चलेगा जब हम Bank Reconciliation Statement तैयार करेंगे। तो जब हम BRS statement बनाएंगे और पासबुक हम प्रिंट करवाएंगे, अब ये वाला अमाउंट हमें तभी तो पता चलेगा जब हम पासबुक प्रिंट कराएंगे। जब हम पासबुक प्रिंट कराएंगे तो पासबुक में हमें दिखाएगा कि उनचास हज़ार सात नौ सौ सत्तर रुपये हैं और हमारे Tally की जो रिपोर्ट है वो बता रही है पचास हज़ार है। तो हम यहाँ पर BRS यानी Bank Reconciliation Statement बनाएंगे, जिसके जरिए हमें पता चल जाएगा कि जो तीस रुपये काटा गया है वो क्या है। तो अब हम क्या करेंगे, अपने यहाँ एंट्री कर देंगे बैंक चार्ज की, डेबिट कर देंगे बैंक चार्ज को, डेबिट क्या कर देंगे बैंक चार्ज, और ये हो जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्योंकि ये खर्चा हो गया ना अगर बैंक ने कोई चार्ज काटा है। और क्रेडिट क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे बैंक को यानी एसबीआई बैंक को, क्योंकि वो पैसा बैंक से ही काट लिया गया, कितना, तीस रुपये। तो अब अगर हम ये एंट्री कर देंगे, मतलब BRS यानी Bank Reconciliation Statement बनाने के बाद ये एंट्री जब Tally में करेंगे तो हमारे Tally में भी उनचास हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये बैलेंस दिखाएगा, जिससे दोनों का जो रिपोर्ट है वो सेम हो जाएगी, समझ गए। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद है amount directly deposit in the bank, ठीक है। अगर कोई बंदा डायरेक्टली आपके बैंक में पैसा जमा कर देता है, जैसे हमारे अकाउंट में पचास हज़ार रुपये हैं, ठीक है, और हमने किसी को मतलब किसी भी कस्टमर को हमने क्या किया था, दस हज़ार रुपये उधार दिए थे, समझ गए, दस हज़ार रुपये कैश में उधार दिया था, और हमने उससे ये कहा था कि जब आपके पास पैसे हों तो आप हमारे बैंक अकाउंट में जमा करवा देना, और हमने क्या किया था, उसको अकाउंट नंबर अपना बता दिया था। अब वो जो कस्टमर है वो किस दिन पैसा जमा करता है, कब जमा करता है, ये तो हमें तो पता है नहीं, ठीक है। अब उस कस्टमर ने क्या किया, किसी भी दिन वो डायरेक्ट बैंक जा करके आपके अकाउंट में दस हज़ार रुपये उसने जमा कर दिए। तो अब आपके यहाँ पर आपको तो पता नहीं चला ना, आपको पता भी नहीं चला। आपको पता कब चलेगा? जब आप पासबुक प्रिंट करवाएंगे। तो जब हमने पासबुक प्रिंट करवाया तो वहाँ पर हमें कितना मिला, हमारे अकाउंट में कितना है, साठ हज़ार रुपये। और हमारे Tally क्या कह रही है कि आपके अकाउंट में सिर्फ पचासी हज़ार रुपये, क्योंकि हमने वो दस हज़ार की एंट्री भी यहाँ पर की ही नहीं है। तो यहाँ पर ये बैलेंस जो है वो डिफरेंस देखिए क्रिएट कर रहा है। अब इसको हम कैसे सही करेंगे, तो इसको हम सही करेंगे, इसका हम पता लगाएंगे कि मिस्टेक कहाँ से हो रही है। तो उसके लिए BRS यानी कि हम bank reconciliation statement तैयार करेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद हमें पता चलेगा कि दस हज़ार रुपये जो है वो बी कस्टमर ने जमा किया है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे एसबीआई बैंक को दस हज़ार रुपये से और क्रेडिट कर देंगे कस्टमर का नाम जिसने कस्टमर जिस कस्टमर ने पे किया है दस हज़ार रुपये से। फिर हमारा बैलेंस भी यहाँ पर साठ हज़ार रुपये दिखाने लगेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए कुछ और एक चीज़ बची है, interest collected by the bank, ठीक है। अब इंटरेस्ट यानी ब्याज वगैरह है, अगर बैंक जो है वो कलेक्ट कर रही है तो यहाँ पर भी डिफरेंस हो सकता है, ठीक है। अब जैसे आपको पता होगा कि जो ब्याज होता है, ठीक है, जैसे आपके अकाउंट में अगर पचास हज़ार रुपये जमा है तो उस बैंक क्या करती है, हर महीने आपके अकाउंट में सौ रुपये, दो सौ रुपये या मतलब दस बीस पचास जो भी है उसका इंटरेस्ट जोड़ करके आपके अकाउंट में जोड़ती चली जाती है। तो हमारे हिसाब से तो बैंक में पचास हज़ार रुपये जमा है, बैंक ने क्या किया, आपके अमाउंट पर इंटरेस्ट मतलब ब्याज दे दिया, तो आपके अकाउंट में मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि पाँच पचास हज़ार सौ रुपये हो गए, तो वहाँ पर बैलेंस ये डिफरेंस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। तो जब हम लास्ट में पासबुक प्रिंट करवाएंगे, BRS report तैयार करेंगे, तो हमें पता चलेगा कि वो जो बैलेंस डिफरेंस आ रहा था वो कैसे आ रहा था। फिर हम क्या करेंगे, बैंक को डेबिट कर देंगे इंटरेस्ट के नाम से, यानी इनकम हो जाती है वो। और ये यही प्रोसेस है, I think समझ चुके होंगे, BRS को थ्योरी बेस पे समझ चुके होंगे। अब इसको हम प्रैक्टिकली बेस पे देखते हैं Tally में, ठीक है। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, अब कन्फ्यूजन कोई होनी नहीं चाहिए, आप वीडियो को दोबारा यहाँ से देख सकते हैं, अगर समझ में नहीं आया है तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब इसको हम प्रैक्टिकली देखते हैं। प्रैक्टिकली देखने के लिए एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हमने Tally में, तो यहाँ पर हमने एक रफली कंपनी बना रखी है, तो उसको ओपन करते हैं। पहले तो हम ये कैश स्टडी वन इस कंपनी को बंद कर देते हैं, ठीक है। इस कंपनी को हमने बंद कर दिया। अब सेलेक्ट कंपनी में जाके यहाँ पर देखिए हमने BRS की कंपनी एक बना रखी है, इसको ओपन करते हैं। तो ये BRS की कंपनी ओपन हो गई है। और अब अगर हम इसमें डे बुक में जा करके, मतलब डिस्प्ले में जाके डे बुक में जाएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने एक अप्रैल 2020 पर ये कुछ एंट्रियाँ कर रखी हैं, समझ गए। ये कुछ एंट्रियाँ हमने यहाँ पर कर रखी हैं, जिसमें ज़्यादातर हमने बैंक को यूज़ में लिया है, रफली आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो ये एंट्रियाँ क्या कैसे की जाती हैं तो आपको पता ही होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमने क्या किया है, पहली एंट्री में क्या किया है, बैंक में अस्सी हज़ार रुपये जमा करवाए, समझ गए। फिर हमने क्या किया है, बैंक से हमने दस हज़ार रुपये और जमा करवाए, ठीक है। फिर हमने क्या किया, कंप्यूटर खरीदा है और पेमेंट हमने चेक द्वारा किया है, मतलब छः हज़ार रुपये क्रेडिट कर दिया बैंक को। फिर दो हज़ार रुपये अरविंद मिश्रा को हमने चेक दिया है, तो दो हज़ार रुपये ये भी क्रेडिट हो गया। तो इस तरह से यहाँ पर हमने ज़्यादातर इसमें बैंक को यूज़ में लिया है, ठीक है। तो अब इसका हम ट्रायल बैलेंस देखते हैं, मतलब हमने इतनी एंट्री कर दी, एक महीने की एंट्री है, मान लेते हैं एग्जांपल के लिए एक महीने की एंट्री है, इतनी एंट्रियाँ हमने कर दी, ठीक है। अब वापस आते हैं और ट्रायल बैलेंस देखते हैं तो ट्रायल बैलेंस में हम क्या देखेंगे कि हमारी जो रिपोर्ट है यानी बैंक बुक, बैंक बुक हमारी क्या कह रही है कि हमारे अकाउंट में कितना होना चाहिए, पचासी हज़ार रुपये होना चाहिए। समझ रहे हो ना, हमारे अकाउंट में कितना होना चाहिए, पचासी हज़ार रुपये होना चाहिए। क्लियर। हमारी रिपोर्ट क्या कहती है कि हमारे हिसाब से पचासी हज़ार रुपये बैंक में होना चाहिए। अच्छा, अब हम क्या करते हैं, पासबुक प्रिंट करवाते हैं, ठीक है। यहाँ का काम खत्म हो गया। देखिए Tally का हमारे हिसाब से रिपोर्ट कह रही है कि पचासी हज़ार रुपये होना चाहिए और हमने क्या किया, पासबुक प्रिंट करवाया। समझ गए, हम बैंक गए और पासबुक प्रिंट कराया। पासबुक प्रिंट जब हमने करवाया तो बैंक से जो हमें स्टेटमेंट मिली, यानी पासबुक पर प्रिंटिंग की जो स्टेटमेंट मिली है वो हमें देखिए ये मिली है। तो हमारे हिसाब से पचासी हज़ार रुपये होना चाहिए, ठीक है। हमारे हिसाब से कितना होना चाहिए, पचासी हज़ार रुपये होना चाहिए जो हमारी रिपोर्ट कह रही है। लेकिन बैंक से जब हमने पासबुक प्रिंट करवाया अकॉर्डिंग टू बैंक, तो हमें वहाँ पर पता चला कि हमारे अकाउंट में अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये ही हैं। समझ गए, हमारे हिसाब से पचास हज़ार होना चाहिए, लेकिन बैंक कह रही है कि आपके अकाउंट में अठहत्तर हज़ार रुपये, सॉरी अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये हैं। और यहाँ पर साथ में स्टेटमेंट भी दे दिया है कि कब कब आपने जो पैसा है वो क्रेडिट किया है और कब आपने डेबिट किया है, ठीक है। तो ये बैंक की रिपोर्ट है इधर साइड में, और यहाँ पर अकॉर्डिंग टू मी यहाँ पर हम अपनी रिपोर्ट बनाएंगे, ठीक है। तो यही है Bank Reconciliation Statement. उसमें क्या होता है, हम अपनी रिपोर्ट अलग तैयार करते हैं और बैंक की जो रिपोर्ट होती है यानी पासबुक हमने जो प्रिंट करवाया है, दोनों को एक दूसरे से मैच कराते हैं और जो डिफरेंस होता है उसको समझने की कोशिश करते हैं। यही होती है Bank Reconciliation Statement, ठीक है। तो अब ये डिफरेंस कैसे क्रिएट हुआ इसको हम समझते हैं। तो यहाँ पर पासबुक बैंक ने तो अपना स्टेटमेंट दे दिया है, अब हम अपना स्टेटमेंट बनाते हैं, ठीक है। तो अपना स्टेटमेंट कैसे बनाएंगे देखिए, तो यहाँ पर हम चलते हैं बैंक में, ठीक है। यहाँ पर हम ओपन करेंगे बैंक अकाउंट को और देखेंगे कि कब कब ट्रांजैक्शन कैसे कैसे हुए हैं। तो यहाँ पर हम एसबीआई बैंक को खोलेंगे, अप्रैल की एंट्री। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए दिखा रहा है, ये आपकी सिर्फ और सिर्फ बैंक की एंट्री है, मतलब बैंक से जहाँ पर लेन देन किया गया है, ठीक है। तो इसको हम साइड में रखते हैं, दोनों को थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि दोनों स्क्रीन आपको दिखाई दे, जिससे हम काम को थोड़ा आसानी से और जल्दी कर पाएँ, ठीक है। ये रहा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं इसमें, देखिए यहाँ पर बैंक क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, ठीक है। बैंक क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, कितना, अस्सी हज़ार रुपये से। तो हम यहाँ पर अस्सी हज़ार रुपये से बैंक को डेबिट कर देंगे, ठीक है। अब जब हम यहाँ पर बैंक को अस्सी हज़ार रुपये से डेबिट करेंगे, यानी कि हमने क्या किया, बैंक में पैसा जमा किया है, तो अगर हमारे हिसाब से बैंक मतलब डेबिट होगी तो बैंक क्या करेगा, उस अमाउंट को क्रेडिट करेगा। समझ, इस चीज़ को समझना, ठीक है। देखो यहाँ पर हमने क्या किया है, डेबिट कर दिया है, और बैंक ने क्या किया है, क्रेडिट कर दिया है अस्सी हज़ार रुपये से। हमने जमा किया तो डेबिट हो गया, बैंक ने जमा किया अपने पास तो वो अमाउंट क्रेडिट कर देगा हमारे अकाउंट में, ठीक है। आगे देखते हैं, एक अमाउंट तो क्लियर है, बराबर आ गया। दूसरा अमाउंट देखिए कैसे बराबर आएगा, इसको और थोड़ा साइड में करते हैं, ठीक है, आप सही है। उसके बाद यहाँ पर छः हज़ार रुपये क्रेडिट हुआ है, छः हज़ार रुपये क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है।
तो हम क्या करेंगे, ये तो छः हज़ार रुपये क्रेडिट हुआ हमारे हिसाब से, लेकिन बैंक के हिसाब से क्या हुआ, डेबिट हुआ, समझ गए ना, बैंक के हिसाब से क्या हुआ, डेबिट हुआ, यानी ये दोनों रिपोर्ट्स भी सही हैं। फिर उसके बाद दो हज़ार रुपये यहाँ पर फिर से क्रेडिट हुआ, दो हज़ार रुपये यहाँ पर फिर से क्रेडिट हुआ, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बैंक की स्टेटमेंट जो पासबुक दिखा रही है उसमें वहाँ पर दो हज़ार की कोई एंट्री नहीं है, तो ये कहाँ गया, तो ये कहाँ गया इसको समझते हैं, ठीक है। देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर ये जो दो हज़ार रुपये हमने यहाँ पर दिया है, ये किसको दिया है, अरविंद मिश्रा को दिया है। हमने दो हज़ार रुपये का चेक क्या किया था, अरविंद मिश्रा को दिया था। देखिए debit Arvind Mishra, credit SBI bank. तो अब यहाँ पर हुआ ये होगा, देखिए कि अरविंद मिश्रा का जो चेक है वो अभी बैंक तक पहुँचा ही नहीं है, समझ रहे हो ना। हमने जब अरविंद मिश्रा को चेक दिया, हमने जब अरविंद मिश्रा को चेक दिया तो हमने अपने यहाँ एंट्री कर दी कि भाई हम तो हमने दो हज़ार रुपये का जो है चेक दिया है, लेकिन अभी वो चेक बैंक तक पहुंचा ही नहीं, तो बैंक एंट्री कहाँ से करेगा, बैंक ने एंट्री की ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिफरेंस आता है, ठीक है। तो पहले तो हम इसको रिपोर्ट तैयार करते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं। उसके बाद दस हज़ार रुपये की यहाँ पर हमने फिर से चेक दिया है, तो यहाँ पर हमने दस हज़ार रुपये को क्रेडिट कर दिया, दस हज़ार रुपये को क्रेडिट कर दिया। और देखिए बैंक ने भी इसे डेबिट किया है, मतलब ये एंट्री बैंक तक पहुँची है। फिर उसके बाद पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पर हमें मिला, पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पर हमें मिला है, डेबिट हुआ है, तो यहाँ पर हम पंद्रह हज़ार रुपये को डेबिट कर देंगे। और देखिए यहाँ पर बैंक ने भी उसे क्रेडिट किया है, यानी हम अगर हमने बैंक में जमा किया है तो वो हमारे अकाउंट में क्रेडिट कर देता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आठ हज़ार रुपये फिर से हमें मिला है, आठ हज़ार रुपये फिर से डेबिट हुआ है। और ये देखिए आठ हज़ार रुपये यहाँ पर नहीं है, मतलब पासबुक में एंट्री इसकी आठ हज़ार की है ही नहीं, तो क्यों नहीं है इसको समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, कंसल्टिंग रेवेन्यू यानी कि हमारी इनकम हुई, हमारी क्या हुई है इनकम, और हमें क्या मिला है चेक। तो हमें जो चेक मिला है, तो हमें चेक मिला ना, तो जैसे ही हमें चेक मिला हमने अपने यहाँ एंट्री कर दी फटाक से, जैसे ही हमें चेक मिला हमने अपने यहाँ एंट्री कर दी, लेकिन अभी बैंक ने वो एंट्री नहीं की है। क्यों नहीं की? क्योंकि हो सकता है कि वो जो चेक है अभी बैंक तक पहुंचा ही ना हो, या फिर पहुंच गया हो तो वो भी चेक क्लियर ही ना हुआ हो, या फिर अगर चेक पहुंच भी गया हो और क्लियर भी हो गया हो तो हो सकता है कि जिसने हमें चेक दिया, ये चेक हमें मिला है ना, तो जिसने हमें चेक दिया है उसके अकाउंट में पैसे ही ना हो, समझ गए ना, उसके अकाउंट में पैसे ना हो तभी तो चेक नहीं क्लियर होगा। तो इसके कई सारे रीजन हो सकते हैं जिससे चेक अभी क्लियर नहीं हुआ है। तो हमारे यहाँ पर तो दिखा रहा है कि आठ हज़ार की एंट्री हो गई, लेकिन वो एंट्री आपको बैंक में नहीं मिलेगी, समझ रहे हो ना, वो एंट्री आपको बैंक में नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर भी बैलेंस जो है वो डिफरेंस करेगा, ठीक है, डिफरेंस क्रिएट कर देगा। वापस आते हैं और देखते हैं कोई एंट्री बची नहीं। अब यहाँ पर एंट्री कोई नहीं बची है। अब देखिए यहाँ पर बैंक, अब ये जो बीस रुपये अलग से दिखा रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे ये बीस रुपये आपका यहाँ पर अलग से दिखा रहा है, ये क्यों दिखा रहा है? ये तो हमारे यहाँ पर है ही नहीं, इसकी कोई एंट्री नहीं है बीस रुपये की। तो ये वही बैंक चार्ज है, ये क्या है, बैंक चार्ज है, ठीक है, जो हमारे यहाँ पर आया ही नहीं, ठीक है। तो अब इसको हम सही कैसे करेंगे? तो देखिए ये दोनों रिपोर्ट हमारे पास रेडी हैं।
दोनों रिपोर्ट रेडी है मीन्स अकॉर्डिंग टू बैंक, बैंक कह रहा है कि ये आपकी रिपोर्ट है और हम कह रहे हैं कि हमारी रिपोर्ट ये है, जिसमें बैलेंस में डिफरेंस आ रहा है। तो इस डिफरेंस को हम सही कैसे करेंगे? तो दो गलतियां तो हमें पता चल चुकी हैं कि जो दो हज़ार रुपये का चेक है वो हमने अपने यहाँ तो एंट्री कर दी है, लेकिन अभी बैंक ने एंट्री नहीं की है क्योंकि बैंक तक वो चेक अभी पहुँचा ही नहीं। और आठ हज़ार रुपये वाला जो है, मतलब आठ हज़ार रुपये की जो हमें चेक मिला है इसकी हमने एंट्री कर दी है, लेकिन ये चेक भी अभी बैंक के पास नहीं पहुंचा है, नहीं पैसा जमा हुआ है। तो ये दो चीज़ें तो क्लियर हो गई। अब ये जो बीस रुपये वाला बचा है तो इसको हम करते हैं, तो इसके लिए हमें एंट्री करनी होगी टैली में, अपने टैली में एंट्री करनी होगी। तो टैली में एंट्री करते हैं इसकी बैंक चार्ज की, ठीक है। वापस आते हैं और अकाउंटिंग वाउचर में चलते हैं और यहाँ पर हम वाउचर पेमेंट लगाएंगे। डेबिट में बैंक चार्ज हो जाएगा, लेजर बनेगा बैंक चार्ज का, ठीक है। अंडर किसके जाएगा? इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के जाएगा, पता होगा आपको, इनडायरेक्ट सॉरी इनकम हो गया, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के जाएगा, ठीक है। और इस कितना अमाउंट है? बीस रुपये है, ठीक है। और क्रेडिट में यहाँ पर क्या होगा, देखिए क्रेडिट में एसबीआई बैंक ही होगी, क्योंकि बैंक ने वो खुद से ही पैसा काट लिया, हमको पता ही नहीं चला था। अब हमें पता चला है तो अब हमने क्या कर दिया, एंट्री कर दी। अब जब हमने एंट्री कर दी है तो अब अगर हम बैंक की रिपोर्ट देखें जाके, अब अगर हम बैंक की रिपोर्ट देखेंगे, ट्रायल बैलेंस में चलते हैं और इसे डिटेल में करते हैं और बैंक अकाउंट में जाके अब अगर हम बैंक की रिपोर्ट देखते हैं तो देखिए यहाँ पर बीस हज़ार रुपये एक क्रेडिट में दिखा रहा है, समझ गए। तो अब ये जो बैंक दिखा रहा है तो इसको हम यहाँ पर कर देंगे फटाक से क्रेडिट में, अपने अकाउंट में भी, ठीक है, मतलब अपनी रिपोर्ट में भी इसको हम क्रेडिट कर देंगे। हो गया, ठीक है। अब देखते हैं बैलेंस बराबर आया कि नहीं आया। तो अब अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर आठ हज़ार रुपये डेबिट हुआ, आठ हज़ार रुपये क्रेडिट हो गया, छः हज़ार रुपये क्रेडिट हुआ, छः हज़ार रुपये डेबिट हुआ, दस हज़ार रुपये क्रेडिट हुआ, दस हज़ार रुपये यहाँ पर डेबिट हुआ, मतलब ये बैलेंस सेम है। पंद्रह हज़ार इधर डेबिट है, इधर पंद्रह हज़ार रुपये क्रेडिट है, इधर आठ हज़ार रुपये आपका डेबिट है। अब यहाँ पर देखिए आठ हज़ार रुपये क्रेडिट नहीं है, तो हम इसे टेम्परेरी बेस पे आठ हज़ार रुपये क्रेडिट कर देंगे, समझ गए। टेम्परेरी बेस पे इसलिए क्योंकि हमें बैलेंस बराबर करना है। अभी आठ हज़ार रुपये क्रेडिट मतलब बैंक में हम यहाँ पर कर देंगे और बाकी जो दो हज़ार रुपये यहाँ पर क्रेडिट हुआ है उसे यहाँ पर हम टेम्परेरी बेस पे दो हज़ार रुपये डेबिट कर देंगे। इतना हो गया। तो अब देखिए क्या बैलेंस बराबर आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा, ठीक है। इधर हमारे पास जो क्रेडिट है वो इधर डेबिट है और जो यहाँ पर डेबिट है वो इधर आपका क्रेडिट है, क्लियर। तो अब दोनों का जो बैलेंस है वो बराबर आएगा और बराबर कितना आएगा, इधर का भी अब अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये आएगा। आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इधर का तो अठहत्तर नौ सौ अस्सी आ ही रहा था, इधर का भी अठहत्तर नौ सौ अस्सी ही आएगा। तो इससे हमें ये पता चला कि यहाँ पर तीन मिस्टेक्स थी। पहली, बैंक चार्ज जुड़ गया था जो हमें नहीं पता था। दूसरी, दो हज़ार रुपये का चेक हमने इशू किया था लेकिन बैंक ने भी उसे रिकॉर्ड नहीं किया था। आठ हज़ार रुपये का चेक जो था हमें मिला था लेकिन अभी वो किसी कारणवश बैंक पहुँचा ही नहीं, तो वो भी अभी एंट्री नहीं थी उसकी, ठीक है। तो ये तीन मिस्टेक्स पता चली और तीनों को हमने एडजस्ट किया और हमें पता चल गया कि दोनों का जो बैलेंस है अब देखिए बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा, अब बराबर आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, हमारी BRS report रेडी हो गई। तो इसी को बोलते हैं bank reconciliation statement, ठीक है। तो ये तो हो गया कॉपी पर यानी थ्योरी बेस्ड। अब इस ये Tally में भी ये फीचर होता है, ठीक है, Tally में भी ये फीचर होता है, ठीक है। अभी देखिए हमने क्या किया था, बैंक पासबुक मंगवाई थी, तो अभी के हिसाब से हमारा यहाँ पर बैंक में कितना दिखा रहा है, अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये अभी भी दिखा रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पर जाएँ और चेक करें बैंक अकाउंट में, तो अभी देखिए यहाँ पर बैंक में कितना दिखा रहा है, अभी भी यहाँ पर चौरासी हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये ही दिखा रहा है। लेकिन अब अगर आप सोचें कि यहाँ चौरासी हज़ार नौ सौ अस्सी ना दिखाए बल्कि उतना ही अमाउंट दिखाए जो कि पासबुक में दिखा रहा है, तो ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं होगा। बल्कि हम एक दूसरी रिपोर्ट यहाँ पर देखेंगे और दूसरी रिपोर्ट होती है bank reconciliation statement, ठीक है। तो bank reconciliation statement को ओपन करने के लिए हमें जाना होगा यहाँ पर बैंकिंग में, ठीक है। यूटिलिटी में एक ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बैंकिंग का, और यहाँ पर हमें जाना है, तो बैंकिंग में चलते हैं। तो बैंकिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक मिल जाएगा bank reconciliation, इस पर आपको एंटर करना है। तो ये अब यहाँ पर अगर आपके एक अकाउंट से ज़्यादा अकाउंट है, जैसे S B I bank, H D F C bank, कई बैंक हैं, तो यहाँ पर सारी लिस्ट होगी। फिलहाल तो एस बी आई बैंक है तो इस पर हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये bank reconciliation statement है, ठीक है। अब इसमें देखिए यहाँ पर फटाफट बता रहा है कि कंट्रा वाउचर, पेमेंट वाउचर कब कब एंट्री हुई है। तो यहाँ पर फाइनल अमाउंट तो दिखा रहा है, देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे balance as per company book, यानी कंपनी की जो बुक है वो कहती है कि चौरासी हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये आपके अकाउंट में है। लेकिन बैंक क्या कह रही है, बैंक देखिए क्या कह रही है, इसको हम अमाउंट देखते हैं एक बार फिर से कितना है बैंक का अमाउंट, अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये, ठीक है। बैंक अभी भी कह रही है कि आपके अकाउंट में अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये हैं। तो अभी तक जो हमने किया था वो थ्योरी पे किया था, अब हम इसको प्रैक्टिकली देखेंगे कि बैलेंस कैसे बराबर होगा, ठीक है। तो हमारे हिसाब से कितना होना चाहिए, चौरासी हज़ार नौ सौ अस्सी, और बैंक कह रही है कि अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी है। तो इसको बराबर कैसे करेंगे देखिए, तो जो कंट्रा वाउचर पे कैश की एंट्री हुई है तो ये क्या ये बैंक तक पहुंचा, इसे ये तो हमें पता चल चुका है ना, बैंक तक पहुंचा कि नहीं पहुंचा। तो ये बैंक तक पहुंच गया, कौन सी डेट में पहुंचा, एक चार, तो हम यहाँ पर डेट चेंज कर देंगे यानी एक चार। अब ये देखिए ऐसा होता है इसमें, देखिए इसको डिटेल में थोड़ा समझते हैं। ये जो यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट डेट दिखा रहा है, ठीक है, ये इंस्ट्रूमेंट डेट जो है ये हमारे लिए है, ये क्या है हमारे लिए, मतलब हमने अपनी वाली एंट्रियों को जिस डेट में रिकॉर्ड किया है वो डेट ये है। हमने सभी एंट्रियों को एक चार पे ही रिकॉर्ड किया है तो ये उसकी डेट दिखा रही है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, बैंक की डेट डालनी है, समझ गए। बैंक की डेट डालनी है मतलब कि इसमें से कौन-कौन सी एंट्री जो है वो पास हो चुकी है, यानी कौन-कौन सी जो एंट्री है या फिर चेक है वो क्लियर हो चुकी हैं और कौन सी डेट में हुई है वो डेट आपको यहाँ पर भरनी है। और जब आप वो डेट यहाँ पर भरेंगे तो आपकी, आपकी रिपोर्ट और बैंक की रिपोर्ट दोनों जो है वो सेम हो जाएंगी, ठीक है। तो वही चीज़ हमें करनी है, लेकिन यहाँ पर हम ऐसा ज़्यादा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि सारी एंट्रियों को हमने एक चार पे किया है और ये Tally का एजुकेशनल वर्जन है, इसलिए यहाँ पर अलग-अलग डेट पे एंट्री नहीं हुई है, ठीक है। तो फिलहाल हम क्या करते हैं कि सभी को यहाँ पर हम एक चार पे ही सेट कर देते हैं, ठीक है, एक चार, और यहाँ पर भी इसको भी हमने एक चार पे पास कर दिया। तो देखिए जैसे जैसे यहाँ पर हम एंट्री करते जा रहे हैं एक चार एक चार पे, यहाँ पर नीचे जो है अमाउंट दिखा रहा है बैलेंस एज पर बैंक, ठीक है। अब बैंक क्या बैंक इस हिसाब से क्या करेगी, चौहत्तर हज़ार रुपये है। और हम आगे और एंट्री करते हैं, यहाँ पर फिर से एंट्री करते हैं, फिर से एक चार पे एंट्री करते हैं और फिर एक चार पे एंट्री करते हैं और एक चार पे एंट्री करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर नीचे आप देखेंगे, यहाँ पर आप नीचे देख पा रहे होंगे कि दोनों का जो अमाउंट है वो सेम आ चुका है चौरासी हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये। तो बस सेम आना चाहिए, कितना भी आए, ये कोई ज़रूरी नहीं कि अठहत्तर हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये ही आए जो बैंक बता रही है, ये कोई ज़रूरी नहीं, ठीक है, क्योंकि अभी भी बैंक के पास वो चेक नहीं पहुँचे हैं। तो जब आगे चल के, यानी अभी दो चार दिन में, ठीक है, दो चार दिन में जब ये दो हज़ार रुपये अरविंद चेक अपना लेके जाएंगे तो बैंक क्लियर कर देगी और वो उतना अमाउंट आपके वहाँ से एडजस्ट हो जाएगा। आठ हज़ार रुपये का जब चेक क्लियर हो जाएगा तो वो अमाउंट भी आपका एडजस्ट हो जाएगा। कुल मिला के हमें पता ये करना था कि डिफरेंस आ कहाँ से रहा है, ठीक है। अब डिफरेंस कितना आ रहा है वो तो आगे चल के सही ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों का जो अमाउंट है वो सेम हो चुका है। यहाँ पर बैलेंस का जो बैंक का जो बैलेंस है वो भी बराबर है और जो यहाँ पर कंपनी की बुक है यानी हमारी अकॉर्डिंग भी बैलेंस जो है वो दोनों बराबर हैं, ठीक है। तो I think ये आपको क्लियर हो गया होगा कि BRS यानी bank reconciliation statement क्या होता है और इसे हम कैसे बनाते हैं और इसे हम क्यों बनाते हैं, ठीक है। और अगर अभी आपको समझ नहीं आया तो आप वीडियो को दोबारा देखें, आपको आप बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये ज़्यादा टफ नहीं है, काफ़ी ईजी है, ठीक है, बहुत ही ईजी है। और फिर भी अगर समझ नहीं आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वैसे कोई इतना बड़ा टॉपिक नहीं है कि आपके समझ में ना आए, ठीक है, क्योंकि इसमें हमें कुछ नहीं करना होता, बस हमें ये पता लगाना होता है कि हमारे बैलेंस में और बैंक के बैलेंस में डिफरेंस क्यों आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम पता करने के लिए हम जो भी करते हैं, कुछ भी करें, कोई भी फंडा अपनाएं, कोई भी ट्रिक अपनाएं, वही होता है BRS यानी bank reconciliation statement. अब ये हर महीने नहीं बनाया जाता, ऐसा इसलिए नहीं बनाया जाता क्योंकि पहले हम क्या करते हैं, पहले तो हम आ, अपने ट्रायल बैलेंस में बैलेंस चेक करते हैं कितना है और बैंक से पासबुक प्रिंट करवाते हैं और पता करते हैं पासबुक में कितना बैलेंस दिखा रहा है। अगर दोनों का बैलेंस सेम हुआ तो हमें इस रिपोर्ट को बनाने की ज़रूरत ही नहीं, यानी BRS की हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर अमाउंट में डिफरेंस हुआ तो हम BRS बना करके ये चेक कर लेते हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई एंट्री अदरवाइज़ गलत हो या बैंक से कोई गलती हुई है या कोई हमसे गलती हुई है, तो बस इसी गलती को हम पता करते हैं, ठीक है। और पता करने के बाद उसको हम उसका सोल्यूशन निकाल देते हैं, ठीक है। अब अगर अरविंद ने, मान लेते हैं अरविंद ने जो है चेक इशू, अभी चेक वो अरविंद का चेक बैंक तक पहुंचा ही नहीं, तो अब इसमें तो हम कुछ नहीं कर सकते ना, तो अगर आज नहीं पहुंचा है तो किसी दिन पहुंचेगा ही, ठीक है। तो बस हमें पता करना था कि हुआ क्या है एक्चुअली, अब हमें पता चल चुका है तो कोई दिक्कत नहीं। तो बस यही होता है bank reconciliation statement. और तो इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में हम कैश स्टडी टू पर काम करना शुरू करेंगे, ठीक है। कैश स्टडी टू पर, जिसमें हम अकाउंट विद इन्वेंट्री पढ़ेंगे पूरा कंप्लीट, इसमें प्रोविजन एंट्री, डिप्रिसिएशन एंट्री, ये सारा कुछ आपका आ जाएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज आने वाली है, आगे के जो वीडियोस होंगे काफ़ी एडवांस होंगे, ठीक है। तो इस सीरीज को बिल्कुल भी मिस ना करें और बने रहें यूपीसीआईएसएस के साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.